नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. मैं अपने लास्ट वीडियो की तरह इस बार भी नवरात्रि स्पेशल रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। व्रत में खाए जाने वाले पराठे जो खाने में तो बहुत अच्छे लगते हैं और बनाने में भी काफ़ी आसान है। इन पराठों के साथ ना रायते का कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया लगता है। मैं आप सभी के साथ इन दोनों की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, तो आइए शुरू करते हैं। Vrat ke Parathe बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप के जितना राजगिरा आटा लिया है। मीडियम साइज़ का उबला हुआ आलू जिसे मैंने मैश कर लिया है। एक चौथाई कप के जितना भुने हुए और कूटे हुए मूंगफली के दाने, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे, वन टीस्पून के जितना धनिया पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। अगर आप व्रत में लाल मिर्च पाउडर नहीं खाते तो आप काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। अब आधा चम्मच के जितना जीरा डालेंगे। अब स्वाद अनुसार व्रत में खाए जाने वाला सेंधा नमक। अब आटे में थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक डो बना लेंगे। और हाँ दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर दे और हाँ, बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन है वो आपको मिलती रहे। डो रेडी हो गया है। अब डो को बिल्कुल भी रेस्ट के लिए नहीं रखना है, हमें फटाफट से इसकी लोई बना लेना है और सूखे राजगिरे के आटे में लपेट कर इसे हम बेल लेंगे। मुझे भी ये पराठे बनाने की ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं है, ये मैं दूसरी बार ही बना रही हूँ। जब लास्ट टाइम मैंने बनाए थे ना, मुझे बहुत अच्छे लगे थे, तो इसलिए सोचा आप सभी के साथ शेयर करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी को भी ये रेसिपी पसंद आए। अब पराठे को गर्म तवे पर डाल देंगे। पराठों को हमें लो फ्लेम पर ही सेकना है। paratha जब हल्का सा एक तरफ से सीख जाएगा तब हम इसे पलटकर दूसरी तरफ से सेक लेंगे। दोनों तरफ से हल्का सिकने के बाद इसे मूंगफली का तेल लगाकर सेक लेंगे। तेल लगाने के बाद फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ाकर मीडियम कर सकते हैं। paratha अब दोनों तरफ से अच्छे से सीख चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरह सारे पराठे रेडी कर लेंगे। अब हम बनाएंगे व्रत वाला रायता। रायता बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप के जितना दही ले लिया है। दही को हैंड मिक्सर से अच्छे से फेंट लेंगे। अब दही में आधा चम्मच के जितना लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच के जितना भुना हुआ जीरा पाउडर।
स्वाद अनुसार सेंधा नमक, बारीक कटी हुई एक हरी मिर्च। अब थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और अब डालेंगे कद्दूकस की हुई ककड़ी यानी कि कुकुम्बर। अब लास्ट में हम डालेंगे आधा चम्मच के जितना शुगर। शुगर ऑप्शनल है, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कुकुम्बर रायता तैयार है। कुकुम्बर रायता ना खाने में बहुत रिफ्रेशिंग लगता है। पर्सनली ये मेरा फेवरेट है। व्रत में ही नहीं, मैं नॉर्मली भी इसे बनाती रहती हूँ। अगर आप नॉर्मली इसे बना रहे हैं तो आप थोड़ा सा काला नमक भी ऐड कर दीजिएगा। अब हम रायते को सर्व करेंगे हमारे व्रत वाले पराठों के साथ। I hope आपको ये दोनों रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हम फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए राधे राधे और don't forget to like, share and subscribe.